एक नारियल और चुकंदर खा लेने से हड्डियों के जोड़ मजबूत हो जाते हैं। दो, हमें हमेशा अपने नाखूनों को काट कर रखना चाहिए। तीन, खाना खाते वक्त किसी चीज़ के बारे में ज़्यादा ना सोचे, गुस्से में कभी भी भोजन ना करे, पहले अपने आप को शांत करें फिर भोजन करें। चार, चेहरे पर नारियल का तेल मल लेने से चेहरे के दाने खत्म होते हैं और मच्छर भी नहीं काटते। पाँच, हमें कभी भी दुकानों में मिलने वाली कोल्ड ड्रिंक्स नहीं पीनी चाहिए, इनमें बहुत हानिकारक तत्व होते हैं। छह, छोटी मोटी समस्याओं के लिए कभी भी अंग्रेजी दवाओं का इस्तेमाल ना करें। सात, कभी भी खड़े खड़े खाना न खाएं। आठ, हमें हमेशा ये ध्यान रखना है कि जो भी भारी भोजन करना है वो सूर्य से पहले ही करेंगे, सूर्यास्त के बाद नहीं। नौ, कभी भी रात को सोते समय अधिक पानी न पिए। अगर पानी पीना है तो सोने के टाइम से कम से कम आधा घंटा पहले पानी पिए। दस, सुबह उठने के बाद कम से कम एक हज़ार मीटर पैदल जरूर चलें। ग्यारह, कभी भी अपने रात के खाने में भारी और तेल वाला भोजन ना करें। बारह, खाना खाने के तुरंत बाद कभी नहीं सोना चाहिए। तेरह, कभी भी कोई किताब या अखबार पढ़ते हुए खाना नहीं खाना चाहिए। चौदह, रात को हमेशा जल्दी सोने की आदत डालें। पंद्रह, खाने खाने के बाद हमेशा थोड़ा सा मीठा और सौंफ के दाने जरूर खाएं। सोलह, रात को सोने से ठीक पहले अपने दांतों को साफ करना ना भूलें। सत्रह, खाने खाते वक्त कभी भी बातें ना करें, ये बहुत ही बुरी बात है। अठारह, कभी भी बहुत ज़्यादा बड़े बाल नहीं रखने चाहिए, हमें उनको समय समय पर कटवाते रहना चाहिए। उन्नीस, कभी भी छाछ पीने या दही खाने के तुरंत बाद दूध ना पिएं। बीस, हमें बहुत अधिक देर तक टीवी नहीं देखना चाहिए। इक्कीस, कभी भी दही सूर्यास्त के बाद ना खाएं। दही प्रयोग करने का सबसे सही समय सुबह और शाम है। बाईस, हमें कभी भी बहुत ज़्यादा गर्म या बहुत ज़्यादा ठंडे पानी से नहीं नहाना चाहिए। तेईस, हमें कभी भी किसी दूसरे व्यक्ति का तौलिया और ब्रश इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। चौबीस, कभी भी बहुत ज़्यादा ठंडा पानी नहीं पीना चाहिए। पच्चीस, हर रोज़ कम से कम सात से बारह ग्लास पानी ज़रूर पिएं। छब्बीस, पानी कभी भी ऊपर से ना पिए, पानी हमेशा मुँह लगाकर ही पीना चाहिए। सत्ताईस, हर बार खाना खाने से पहले साबुन से हाथ ज़रूर धोने चाहिए। अट्ठाईस, कभी भी बहुत ज़्यादा तेल वाली चीज़ें ना खाएं या फिर तली हुई चीज़ें बहुत कम खाएं।